नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे युवाओं से का अभ्यास कार्य। शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, E-adhapak को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लास्ट में एक कमेंट ज़रूर लिखें। तो चलिए शुरू करते हैं।
पहला प्रश्न, स्वामी विवेकानंद के अनुसार भारत के राष्ट्रीय आदर्श क्या हैं? उत्तर, स्वामी विवेकानंद के अनुसार भारत के राष्ट्रीय आदर्श त्याग और सेवा हैं। स्वामी विवेकानंद का विश्वास किन पर है? स्वामी विवेकानंद का विश्वास नवीन पीढ़ी के नवयुवकों पर है।
अगला प्रश्न, कौन सबकी उपेक्ष-, अपेक्षा उत्तम रूप से कार्य करता है? उत्तर, निस्वार्थ व्यक्ति सबसे की अपेक्षा उत्तम कार्य करता है। अगला, किस शक्ति के सामने सब शक्तियां दब जाएंगी? इच्छा शक्ति के सामने सब शक्तियां दब जाएंगी। अगला प्रश्न, असंभव को संभव बनाने वाली चीज़ क्या है? उत्तर, असंभव को संभव बनाने वाली चीज़ प्रेम है। अगला प्रश्न, जो अपने आप में विश्वास नहीं करता वह क्या है? उत्तर, जो अपने आप में विश्वास नहीं करता वह नास्तिक है। अगला प्रश्न, कमजोरी किसके समान है? उत्तर है, कमजोरी मृत्यु के समान है। अगला प्रश्न, सबसे पहले हमारे तरुणों को क्या बनना चाहिए? उत्तर, सबसे पहले हमारे तरुणों को मजबूत बनना चाहिए। अगला प्रश्न, प्रत्येक आत्मा क्या है? उत्तर, प्रत्येक आत्मा अव्यक्त ब्रह्म है। अगला प्रश्न, नवयुवकों को किसकी तरह सहनशील होना चाहिए? उत्तर, नवयुवकों को पृथ्वी की तरह सहनशील होना चाहिए। अगला प्रश्न, किसका पुनरुत्थान होगा? उत्तर है, भारतवर्ष का पुनरुत्थान होगा। अगला प्रश्न, क्या धीरे-धीरे दूर हो रही है? उत्तर, जड़ता धीरे-धीरे दूर हो रही है। प्रश्न, युवाओं से पाठ के लेखक कौन हैं? उत्तर, युवाओं से पाठ के लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। प्रश्न, यु-, प्रत्येक व्यक्ति को कैसे उपयुक्त बनाया जा सकता है? उत्तर, प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा के द्वारा उपयुक्त बनाया जा सकता है। अगला प्रश्न, भय किसका कारण बनता है? उत्तर, भय ही पतन और पाप का कारण बनता है। अगला प्रश्न, हमारे स्वभाव में किसका अभाव है? उत्तर, हमारे स्वभाव में संगठन का सर्वथा अभाव है। अगला प्रश्न, भारतवर्ष का पुनरुत्थान कैसे होगा? उत्तर, स्वामी विवेकानंद के अनुसार भारत का पुनरुत्थान शारीरिक शक्ति से नहीं बल्कि आत्मिक शक्ति से होगा। वह उत्थान विनाश की ध्वजा से नहीं बल्कि शांति और प्रेम की ध्वजा से होगा। हमारी यह वृद्ध भारत माता पुनः एक बार जागृत होकर अपने सिंहासन पर पूर्ण वैभवता के साथ विराजमान होगी।
त्याग और सेवा के बारे में स्वामी विवेकानंद जी के क्या विचार हैं? उत्तर, स्वामी विवेकानंद के अनुसार भारत के राष्ट्रीय आदर्श हैं त्याग और सेवा। तुम काम में लग जाओ, फिर देखो कितनी शक्ति आएगी कि तुम उसे संभाल नहीं सकोगे। दूसरों के प्रति सोचने से व काम करने से भीतर की शक्ति जाग उठती है और धीरे धीरे हृदय में सिंह का सा बल आ जाता है। दुखियों का दर्द समझो और ईश्वर से सहायता की प्रार्थना करो। प्रतिज्ञा करो कि हमारा सारा जीवन लोगों के उद्धार कार्य में लगा देंगे। अगला प्रश्न, स्वदेश भक्ति के बारे में स्वामी विवेकानंद जी का आदर्श क्या है? उत्तर, स्वदेश भक्ति के बारे में स्वामी जी कहते हैं, बड़े काम करने के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है, बुद्धि, विचार और हृदय की महाशक्ति। अतः नवयुवकों को चाहिए कि वे हृदयवान बने। यदि युवकों ने जान लिया है कि भारत के अपने गरीब दीन बंधुओं की कई समस्याएँ हैं तो समझ लो कि यही देशभक्ति की प्रथम सीढ़ी है। देशभक्ति का पहला पाठ स्वदेश हितैषी होना। उठो, जागो और तब तक रुको नहीं जब तक लक्ष्य प्राप्त न हो जाए। अगला, सर्वधर्म सहिष्णुता के बारे में स्वामी जी के विचार लिखिए। उत्तर, सर्वधर्म सहिष्णुता के बारे में स्वामी जी का विचार है कि सभी धर्मों को स्वीकार करता हूँ और उन सब की पूजा करता हूँ। मैं प्रत्येक, मैं उनमें से प्रत्येक के साथ ईश्वर की उपासना करता हूँ। वे स्वयं चाहे किसी भी रूप में उपासना करते हों। मैं मुसलमानों की मस्जिद में जाऊंगा, मैं ईसाइयों के गिरजा के क्रॉस के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना करूंगा, मैं बौद्ध मंदिरों में जाकर बुद्ध और उनकी शिक्षा की शरण लूँगा, मैं जंगल में जाकर हिंदुओं के साथ ध्यान करूंगा जो हृदयस्थ ज्योति स्वरूप परमात्मा को प्रत्यक्ष करने में लगे हुए हैं। अगला प्रश्न, शिक्षा के बारे में स्वामी विवेकानंद जी क्या कहते हैं? उत्तर, स्वामी विवेकानंद जी के अनुसार शिक्षा विविध जानकारियों का ढेर नहीं जो तुम्हारे मस्तिष्क में ठूस दिया जाए और जो आत्मसात हुए बिना वहाँ आजन्म पड़ा रहकर गड़बड़ मचाया करता है। हमें अपने विचारों की अनुभूति करनी चाहिए जो जीवन निर्माण तथा चरित्र निर्माण में सहायक हो। यदि केवल पांच ही परखे हुए विचार आत्मसात कर उनके अनुसार अपने जीवन और चरित्र का निर्माण कर लेते हैं तो हम पूरे ग्रंथालय को कंठस्थ करने वाले की अपेक्षा अधिक शिक्षित हैं। आगे प्रश्नों की ससंदर्भ व्याख्या करनी है, जिसके अंदर प्रथम प्रश्न है, यह याद रखो कि तुम स्वयं अपने भाग्य के निर्माता हो। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक sahitya vaibhav के युवाओं से पाठ से लिया गया है। इसके लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। संदर्भ, प्रस्तुत वाक्य को स्वामी जी ने नवयुवकों को मार्गदर्शन देते हुए अपने भाषण में कहते हैं। स्पष्टीकरण, स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि युवा दुर्बल नहीं हैं, वे सब ईश्वर की संतान हैं। उनकी आत्मा पवित्र और पूर्ण है। वे स्वयं अपने भाग्य के निर्माता हैं। उनका बल उन्हीं के भीतर है। इन शब्दों के द्वारा वे युवकों को राष्ट्र निर्माण की प्रेरणा दे रहे हैं।
अगला प्रश्न, उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक sahitya vaibhav के yuvao se नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। संदर्भ, प्रस्तुत वाक्य में स्वामी विवेकानंद जी ने नवयुवकों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि अज्ञानता से जागकर देश को आगे बढ़ाने के लक्ष्य पथ पर तेजी से बढ़ना है। स्पष्टीकरण, यह उद्घोष स्वामी जी के सभी उपदेशों में श्रेष्ठ माना जाता है। कार्य करने के लिए बुद्धि, विचार और हृदय की आवश्यकता है। साथ साथ प्रेम से असंभव को संभव हो जाता है। अतः उठो, जागो और अपने स्वरूप को पहचानो, आगे बढ़ो और सफल होने तक बढ़ो। अगला प्रश्न, भय से ही दुख होता है, यह मृत्यु का कारण है तथा इसी के कारण सारी बुराइयां तथा पाप होता है। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक sahitya vaibhav के yuvao se नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। संदर्भ, स्वामी विवेकानंद नवयुवकों को जागृत करते हुए कहते हैं कि भय से मनुष्य दुर्बल बन जाता है और वही उसके पतन का कारण होता है। स्पष्टीकरण, युवा पीढ़ी को स्वामी जी हिम्मत देते हुए कहते हैं कि तुम्हें कमज़ोर, भयभीत नहीं होना चाहिए। निर्भीकता से ही किसी राष्ट्र की उन्नति साध्य है। भय ही मृत्यु का कारण बनता है और इसी से पाप का जन्म होता है। अगला प्रश्न, ढोंगी बनने की अपेक्षा स्पष्ट रूप से नास्तिक बनना अच्छा है। उत्तर, प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक sahitya vaibhav के yuvao se नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। संदर्भ, स्वामी विवेकानंद नवयुवकों को उद्घोषित करते हुए कहते हैं कि धर्म में अविश्वास रखने से बेहतर नास्तिक है। स्पष्टीकरण, ईश्वर की भक्ति सच्चे मन से विश्वास के साथ करनी चाहिए। दिखावटी या ढोंगी भक्ति से तो नास्तिक बनना बेहतर है। स्वामी जी के ये विचार हैं। अगला प्रश्न है, मैं तुम सबसे यही चाहता हूँ कि तुम आत्म प्रतिष्ठा, दलबंदी और ईर्ष्या को सदा के लिए छोड़ दो। प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक sahitya vaibhav के yuvao se नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक स्वामी विवेकानंद हैं। संदर्भ, प्रस्तुत वाक्य में स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि स्वार्थ भावना को त्याग कर उचित मार्ग पर चलना अनिवार्य है। स्पष्टीकरण, स्वामी जी के अनुसार संगठन के लिए जो बातें चाहिए आज उनका अभाव है। वास्तव में देशभक्तों की एकता के लिए आपसी ईर्ष्या, द्वेष और अहंकार, ये सारी बातें नहीं होनी चाहिए। इनसे एकता में बाधा पहुंचती है। अब है विलोम शब्द आशा, निराशा, साधारण, असाधारण, स्वदेश, विदेश, स्वार्थी, निस्वार्थी, कीर्ति, अपकीर्ति, शिक्षित, अशिक्षित, पवित्र, अपवित्र, जन्म, मरण, निर्धन, धनवान, मजबूत, कमजोर, धर्म, अधर्म, नास्तिक, आस्तिक।
आगे हैं समानार्थी शब्द, नवीन नया, पुरोहित पुजारी, जंगल वन, पहाड़ पर्वत, ईश्वर भगवान, साहस हिम्मत, तरुण युवक, अधिक ज़्यादा। अब आगे हैं अनुच्छेद से संबंधित कुछ प्रश्न। हमारा आदर्श वाक्य क्या है? मरते दम तक गरीब एवं पद दलितों के लिए सहानुभूति, यही हमारा आदर्श वाक्य है। किसके प्रति आस्था रखनी चाहिए? ईश्वर के प्रति आस्था रखनी चाहिए। किसकी आवश्यकता नहीं है? किसी चालबाजी की आवश्यकता नहीं है। तुम किसके समान होगे? तुम सिंह के समान होगे। हमें किसे जगाना है? हमें भारत को और पूरे संसार को जगाना है। इसी के साथ ये अध्याय समाप्त होता है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लास्ट में कमेंट लिखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।